Guru Gobind Singh ji सिखों के दसवें गुरु हैं। हिंदू कैलेंडर के अनुसार गुरु गोबिंद सिंह जी का जन्म पौष माह के शुक्ल पक्ष की सप्तमी तिथि को 1723 विक्रम संवत को हुआ था। इस साल 2 जनवरी 2020 गुरु गोविंद सिंह जी का प्रकाश पर्व मनाया जा रहा है। आइए जानते हैं परोपकारी गुरु गोविंद सिंह जी के बारे में कुछ खास बातें। दरअसल गुरु गोविंद सिंह एक महान कर्म प्रणेता, अद्वितीय धर्म रक्षक, ओजस्वी वीर रस के कवि के साथ ही संघर्षशील वीर योद्धा भी थे। उनमें भक्ति और शक्ति, ज्ञान और वैराग्य, मानव समाज का उत्थान और धर्म और राष्ट्र के नैतिक मूल्यों की रक्षा हेतु त्याग एवं बलिदान की मानसिकता से ओतप्रोत, अटूट निष्ठा तथा दृढ़ संकल्प की अद्भुत प्रधानता थी। तभी स्वामी विवेकानंद जी ने गुरु जी के त्याग एवं बलिदान का विश्लेषण करने के पश्चात कहा है कि ऐसे ही व्यक्तित्व के आदर्श सदैव हमारे सामने रहने चाहिए। गुरु नानक देव की ज्योति इनमें प्रकाशित हुई, इसलिए इन्हें दसवीं ज्योति भी कहा जाता है। बिहार राज्य की राजधानी पटना में गुरु गोविंद सिंह जी का जन्म हुआ था। सिख धर्म के नौवें गुरु तेग बहादुर साहब की इकलौती संतान के रूप में जन्मे गोविंद सिंह की माता का नाम गुजरी था। श्री गुरु तेग बहादुर सिंह ने गुरु गद्दी पर बैठने के पश्चात आनंदपुर में एक नए नगर का निर्माण किया और उसके बाद वे भारत की यात्रा पर निकल पड़े। जिस तरह गुरु नानक देव ने सारे देश का भ्रमण किया था, उसी तरह गुरु तेग बहादुर को भी आसाम जाना पड़ा। इस दौरान उन्होंने जगह जगह सिख संगत की स्थापित कर दी। गुरु तेग बहादुर जी जब अमृतसर से 800 किलोमीटर दूर गंगा नदी के तट पर बसे शहर पटना पहुंचे तो सिख संगत ने अपना अथाह प्यार प्रकट करते हुए उनसे विनती की कि वे लंबे समय तक पटना में रहें। ऐसे समय में नवम गुरु अपने परिवार को वहीं छोड़कर बंगाल होते हुए आसाम की ओर चले गए। पटना में वे अपनी माता नानकी, पत्नी गुजरी और कृपाल चंद अपने साले साहब को छोड़ गए थे। पटना की संगत ने गुरु परिवार को रहने के लिए एक सुंदर भवन का निर्माण करवाया, जहां गुरु गोविंद सिंह का जन्म हुआ। तब गुरु तेग बहादुर को आसाम सूचना भेजकर पुत्र प्राप्ति की बधाई दी गई। पंजाब में जब गुरु तेग बहादुर के घर सुंदर और स्वस्थ बालक ने जन्म की सूचना पहुंची तो सिख संगत ने उनके अगवानी की बहुत खुशी मनाई। उस समय करनाल के पास ही सियाणा गांव में एक मुसलमान संत फकीर भीखण शाह रहता था।
उसने ईश्वर की इतनी भक्ति और निष्काम तपस्या की थी कि वो स्वयं परमात्मा का रूप लगने लगा। पटना में जब गुरु गोविंद सिंह जी का जन्म हुआ, उस समय भीखन शाह अपने गांव में समाधि में लिप्त बैठे थे। उसी अवस्था में उन्हें प्रकाश की एक नई किरण दिखाई दी, जिसमें उसने एक नवजात जन्मे बालक का प्रतिबिंब भी देखा। भीखन शाह को यह समझते देर नहीं लगी कि दुनिया में कोई ईश्वर के प्रिय पीर का अवतरण हुआ है। ये और कोई नहीं, गुरु गोबिंद सिंह जी ही ईश्वर के अवतार थे।